हेलो दोस्तों वेल्कम बैक आवर न्यू चैनल मिस्टर सैम फैक भी टॉकिंग अबाट न्यू फॉर्म नर्ड वेकेंसी इस प्रिलिम्स इलिजिबिल्टी टेस्ट तो आप सभी को मालूम है कि यूपी में इसके पहले भी फर्स्ट टाइम में यूपी टिपल आप सभी को बता दू कि इसका वैलिटी होता है वन इयर का होता है आप सभी को मालूम होगा आप अगार यूपी में कोई फॉर्म कर सकते हो यूपी में तो यह पर फिर से आप सभी का यूपी टीपल से पी टी ओनलाइन फॉर्म निकल चुका है तो यह पर देख सकते हो 28 तारिक से फॉर्म चालू हो चुका है का फॉर्म फिलफ होना 28 जून से लास्ट डेट जॉप का होने वाला है 27 जुलाई 2022 जो फी पेइमेंट का डेट है वह 3 अगस्ट 2022 तक है तो आप सभी यहाप पर आप फॉर्म को जल से जल इसको भर लेना है आप सभी को यदि आप यूपी से बिलॉंग करते हो या पर किसी भी से बिलॉंग करते हैं तो आपको फॉर्म फिलफ करना ही पड़ेगा और इसका एक्जामनेशन देना पड़ेगा तो सबसे पहले तुछ यहां पर ऑनलाइन अभी दन होगा यूपी टीपल सी डॉट यूपी डॉट इन पर जाना है और वहां पर पीटी का ऑप्सन दिया है देन अप्लाइब करने के बाद आपको आपकर डीटेल्स मांगेगा नेम डेड्रेस फद्रें मरेस नेम के डावड करने के बाद के बाद करने के बारा फोटो एंड सिकनेचर आपको डालना है एंड फी पेमेंट करने के बाद आपको सक्सेसफुली इसको संबिट कर देना है फिर इसका एक्जामनेशन लिया जाएगा इसका एक्जामनेशन लिया जाएगा तो आपको मार्क्स प्रोवाइट किया जाएगा उसी मार्क्स के हिसाब से आपको फॉर्म फिल अप करोगे यूपी में यहांने पर आप परीक्स की बात करते हैं तो यहां पर जक्लेगरी के लिए 1850 रुपयया है ओब इसकी के लिए 85 रुपी एससी के लिए 55 रूपया पैस्ट के लिए 25 यहां पर चार्ज किया जाएग च्ञायराएं लिए नहीए पर शुलके भर सकते हो and then age की बात करते हैं तो एज यहां दिख सकते हो 18 से 1921 वर्स तिया हुआ है 18 या 21 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं and maximum यहां पर 40 यर्स तक के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं यदि यहां पर लिखिद परिक्षा है क्या कि पूछेगा इसकोर की बाता जो है आपका दिया हुआ है ओन्ली वन यर्स तक का आपका जो है यह वैलिड है जो भी आप एक साल तक के लिए वैलिड रहेगा फिर आपको अगले साल फिर से एक्जामनेशन इसका देना पड़ेगा और तो इसमें कुछ important ना है नहीं बस simply आपको यह form fill up करना है यह आपका कुछ syllabus है जिससे पूछा जाता है जिसे हिस्ट्री से आपका hundred question है यहां पे hundred question दो घंटे का पेपर होता है तो सिंदु सभ्यता यह राश्टी एंड डोलन जियोग्रफी से पूछा जाएगा यह है तो इसका मैं नीचे लिंक पर इनिचे टिक स्प्सक्राइब डाल दूंगा आपको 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 वीडियो पसंद आयो है वीडियो पसंद लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिएगा सेर कीजिएगा तो तक लिए बाइबाए और थैंक यू